हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे दोस्त। तो मैं नॉलेज सर आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्त आज का जो वीडियो है बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही यूज़फुल है 12th विद्यार्थियों के लिए, जो 12वीं की एग्ज़ाम देने वाले हैं इस साल, उनके लिए ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसको सिर्फ वीडियो को आप देखना मत, सिर्फ सुनना मत दोस्त, इसको कॉपी में नोट करना, ओके, क्योंकि आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और आपके जो भी फ्रेंड्स हैं जो चाहते हैं एग्ज़ाम में अच्छा मार्क्स लाना, अच्छा अंक लाकर एयरफोर्स नेवी ज्वाइन करना, तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप अपने कॉपी में नोट करें और दोस्तों को ज़रूर बताएं, ओके। तो चलिए देखते हैं बाबू सबसे वीवीआई क्वेश्चन। जरूर ये मेरा चौथा वीडियो है, इससे पहले आप जाकर तीन वीडियो देख लीजिएगा, ओके। तो शुरू करते हैं my dear. First question है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्त, मनोहर मलगांवकर वाज ए, यह पूछ चुका है भाई साहब मेरे प्यारे दोस्त, यह आप लोगों का क्वेश्चन पूछा हुआ है, ओके। तो हम लोग क्या पढ़ेंगे, ध्यान देंगे। मनोहर मलगांवकर वाज ए, अब आपको बताना है कि मनोहर मलगांवकर क्या है। तो आप जब पढ़िएगा दोस्त तो आपको पता होगा कि मनोहर मलगांवकर ना तो प्ले राइट है ना जर्नलिस्ट है, वो novelist and short story writer है। तो आंसर क्या होगा दोस्त, सी नंबर, ओके। नोट करना, कॉपी में जरूर लिखना भाई साहब, मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ इसे कॉपी में ज़रूर नोट करना। हो सकता है कि आपको थोड़ा सा मेरी जो, मेरा जो आवाज़ है मोटा लग रहा होगा, क्योंकि बाबू थोड़ा सा मौसम के चलते आ, कुछ प्रॉब्लम हो गया है, सर्दी खांसी। चलिए देखते हैं बाबू, थर्टी एट था, अब थर्टी नाइन देख रहे हैं, ये थर्टी एट हम लोग पढ़ लिए। कह रहा है कि Martin Luther King Junior was, Martin Luther King Junior को हम लोग क्या कहते थे, साइंटिस्ट थे वो, कि फिलोसफर थे, कि एन आर्टिस्ट थे, कि ए सिविल राइट एक्टिविस्ट थे। तो वो पढ़िएगा आप लोग, I have a dream, उसमें दिखाई देगा कि मार्टिन लूथर जो थे वो ए सिविल राइट एक्टिविस्ट थे, ओके, इसलिए आंसर डी होगा, ओके गुड। फोर्टी क्वेश्चन बोला भाई साहब कि what is our attitude towards those outside our head herd. ध्यान सुना बाबू, what is our attitude towards those outside our herd. कह रहा है कि हमारा विचार, हमारी जो सोच है, विचार है उन जानवरों के प्रति जो घर में हम लोग पालते नहीं, जो बाहर हैं, कैसा हम लोग का विचार है। तो बहुत ही निर्दयतापूर्ण है, बहुत ही भयानक है, इसलिए हम लोग इसका आंसर मारेंगे डी नंबर, फेरोसियस, ओके।
मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई ये, this is very important question. आप लोग सिर्फ सुनना मत मेरी बात को, आप लोग कॉपी में नोट करना। अगर आप बेस्ट बनना चाहते हैं अपने एरिया में, और आप चाहते हैं कि मैं 12th बिहार बोर्ड के एग्जाम में इंग्लिश पेपर में बेहतरीन अंक लाऊं, तो सिर्फ सुनना मत दोस्त, लिखना। ओके, चलिए 41 देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्त। कह रहे कि what was the religion of John Donne. भाई साहब बहुत बार पूछ चुका है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ इसको सुनिए मत, इसको लिख लेना कॉपी में। ओके, तो जो जॉन डॉन थे दोस्त, पर यह शुरू में ही लिखा होगा कि जॉन डॉन की जाति थी Roman Catholic. Okay, very good, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, रोमन कैथोलिक, कैथोलिक। अब आइए बाबू, very important, Pearl S Buck was a और एन दिया है, तो ए भी दिया और एन भी, जिस लाइन में ए और एन दोनों दे दे भरने के लिए, सोच लीजिए निश्चित कि उसमें एन ही लगेगा। अब एन में अमेरिकन है, इंडियन है और अफ्रीकन है। तो दोस्त आपको बता दें कि वो जन्म से अमेरिकन थी और बाद में वो इंग्लैंड में बस गई। तो हम लोग ब्रिटिश बाद में हुई, पहले क्या थी, अमेरिकन थी जन्म से। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है दोस्त, जन्म से ही पूछ रहा है, इसलिए हमारा आंसर क्या होगा, अमेरिकन। याद रहेगा भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट भाई, इसको भूलना नहीं है। लिखो, कॉपी में नोट कर लो और याद करना। जो मैं दे रहा हूँ सोचो कि वो आपके लिए मतलब फायदामंद नहीं दोस्त, ये आपके लिए रामबाण है, तो इसको आपको क्या करना है, याद करना है। ओके, चलिए आगे देखते हैं 43 में। 43 जो भाई साहब क्वेश्चन दिया है ना, यह तो आप अपना क्वेश्चन बैंक निकालो तो, या आप, अगर आपके पास 3-4 साल का पेपर हो, 5 साल का, तो देख लेना। ओके, कह the line light of a step and heart was she is from. यह जो लाइन है light of step and heart, इसका मतलब होता है दोस्त बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, मन चली, मतलब कि जो इधर उधर घूमने वाली औरत होती है ना, जो कैरेक्टर से खराब ना हो, बस जिसकी आदत होती है थोड़ा इस घर उस घर जाना, मनचली इसको बोलते हैं, खूब घूमना फिरना। ये दिया है पता है किस चैप्टर में, एपिटाफ में दिया है। किसमें दिया दोस्त, एपिटाफ में। बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़ी मस्त, बहुत ही बेहतरीन ये पोएम है, जरूर पढ़ना आप लोग के। इसलिए इसका आंसर क्या हुआ, एन एपिटाफ। अब 44 में कर रहा है दोस्त द लाइन, अब यह लाइन सुनिए क्या कर रहा है, the voice of my education said to me he must be killed. यहाँ पे कवि बोल रहे हैं कि मेरे अंदर की आत्मा, अंदर से उनकी आवाज़ आई। क्या आवाज़ आई, उनके बगल में एक सांप था और वो देख रहे थे कि नहीं सांप बहुत निर्दोष है, मासूम है, मत मारो इसे। लेकिन इनके अंदर से एक आवाज़ आ रही है जो बोल रही है इनको बार बार चिल्ला चिल्ला कर कि नहीं सांप को जरूर मारा जाना चाहिए, इसको मरना चाहिए। यह चैप्टर दोस्त जानते हैं किसका है, स्नेक का है, इसलिए इसका आंसर ए होगा। ओके, समझ में आ रहा है आप लोगों को।
गुड। ये पूछ पूछ चुका है भाई, इसको जरूर लिख लेना कॉपी में। अब आइए नीचे, जो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए 44 और ये हो गया हमारा 44, दो दो हो गया, ओके कोई बात नहीं, ये भी देखते हैं, ये 45 है। कर रहा है यहाँ पे क्वेश्चन कि doctor Zakir Hussain took, doctor Zakir Hussain took the oath. दोस्त मैं आपको बता दूं कि ये ओ है, okay, oath, O A T H, oath as, यानी डॉक्टर जाकिर हुसैन किस चीज़ का शपथ लिए थे, किस चीज़ का? तो प्राइम मिनिस्टर तो नहीं बने थे, chief of the army staff भी नहीं बने थे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो ये हमारे दोस्त आपके देश के फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट थे, लेकिन सेकंड थे, तो इसलिए आंसर होगा इसका C number, president of India. Okay आगे देखते हैं। अब करें सेवई, ये सेवई है, एल दे दिया है गलती से, यहाँ पे एल नहीं, आप इसको आई बना देना दोस्त। इसको करेंगे सेवईज हॉबी वाज कलेक्टिंग। सेवई की जो हॉबी थी वो क्या थी पता है आपको? दिन रात इधर उधर घूम के लौकी जो कद्दू होता है ना उसको ढूंढता रहता था बहुत, उसके लिए बहुत पिटाई खाया, यानी कि उसको पीटा गया, उसके लिए उसके सारे कद्दू को तोड़ दिया गया, टीचर से डांट पड़ी। या पढ़िए द आर्टिस्ट चैप्टर, उसमें आपको मिलेगा। ओके गट्स, यानी इसका answer A number. Very good, बहुत बढ़िया आप लोग समझ में आ रहा है दोस्त। आगे देखिए भाई, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट भाई, बहुत बार पूछा है दोस्त, बहुत बार पूछा है, एक बार नहीं दोस्त, बहुत बार। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कॉपी निकाल के लिखिएगा भाई, जरूर लिखना, बार बार पूछता है, ओके, एक बार नहीं बार बार। और देखिए आप लोग पीछे पिछले तीन चार साल का पेपर बहुत बार पूछा पूछा है। इंडियन ग्लोरी कहीं कहीं देता है दोस्त इंडियाज ग्लोरी, ऐसे भी देता है, ओके, तो इसे घबराना नहीं है, दोनों प्रकार से देता है। इंडिया लिख के एपोस्ट्रोफी देगा, इंडियाज ग्लोरी, ओके, तो आप समझ गए। इंडियाज ग्लोरी या Indian Indian glory is that it is, यानी भारत की गरिमा वो है जो भारत के शान शौकत को कोई हिला डुला नहीं सकता है, यानी कितना भी बहका लो भारत बहकने वाला नहीं है, इसीलिए इसका आंसर मारेंगे हम लोग इमूवेबल। कौन सा मारेंगे दोस्त? इमूवेबल, याद रहेगा, भूलना नहीं बाबू, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इग्नोरेंट नहीं, अनसिविलाइज नहीं, इमूवेबल, एकदम स्थिर शांत, ओके। अब ये नीचे ए मैरिज प्रपोजल, ये तो पूछा है भाई, आप जाके पीछे पलट के जरूर देखिएगा अपने क्वेश्चन बैंक को, या आप अपने पेपर होगा अगर आपके पास तो जरूर देखिए, ओके। मैरिज प्रपोजल जानते हैं क्या बाबू, एक नाटक है, ए वन एक्ट प्ले है, मतलब कि वन एक्ट प्ले को नाटक बोलते हैं, ओके। तो ये बहुत ही एक छोटा सा नाटक है, इसलिए इसमें आंसर क्या मारेंगे, D number, a one act play. याद रहेगा भाई साहब, भूला नहीं है, मोस्ट इंपॉर्टेंट बाबू, इसको कॉपी में लिखना भाई, याद करना।
नहीं तो सिर्फ सोचोगे नहीं, बिना बिना पढ़े दोस्त देख लो, बिना पढ़े गुड यानी अच्छा मार्क्स तो आएगा नहीं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है पढ़ो। अब तो मैं आपको मलाई दे रहा हूँ यार, सोचो क्रीम निकाल के दे रहा हूँ, सिर्फ आपको याद कर देना। ओके, तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Nanu Kaka was the narrators. Nanu Kaka लेखक का क्या लग रहे हैं? तो मैटरनल अंकल लग रहे हैं, यानी ए नंबर याद रहेगा। गुड, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट करें दोस्त, our forefathers did not invent machinery. हमारे जो पूर्वज थे वो मशीनों का आविष्कार नहीं किए। क्यों नहीं किए? कि वो जानते थे कि जिस दिन मशीन का आविष्कार हो जाएगा हर व्यक्ति अपना काम हाथ पैर से नहीं करेगा, वो सब मशीन पे डिपेंड हो जाएगा और हम सब आलसी बन जाएंगे। ठीक है, इसलिए आप लोग इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर पढ़ना। ओके, इसलिए इसका आंसर होगा B number. Okay, this would have made us lazy. तो दोस्त आप लोगों को कैसा लगा यह वीडियो, कैसा लगा दोस्त जरूर बताइए कमेंट करके। लाइक करें, अच्छा लगे तो लाइक करें, और फर्स्ट टाइम देख रहे तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं आपका हर एक क्वेश्चन तैयारी कराने वाला हूँ। ओके, आपका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव प्रत्येक चीज़ तैयारी हो जाएगी इस वीडियो पे। ओके, इस चैनल पे। तो आप प्लीज़, आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब जरूर कर ले। Okay, thank you very much for watching this video and please share this video in your groups everywhere. Okay, that's all.